तो हाँ जी स्टूडेंट, कैसे हैं आप? सेमेस्टर वन के एग्ज़ाम, सेमेस्टर टू के एग्ज़ाम स्टार्ट हो चुके हैं और सेमेस्टर टू के जो एग्ज़ाम है वो कब से स्टार्ट है वो सारी चीज़ों पे आज डिस्कस करेंगे। बेसिकली अभी जो एग्ज़ाम है ना आपका, एक एग्ज़ाम इक्कीस को आ रहा है, फिर बाईस को भी है। कॉर्पोरेट वाले बच्चे तो तैयारी कर रहे हैं, तो थोड़ा सा बच्चे कह रहे थे सर हम कैसे पढ़े नहीं पढ़े, या फिर मुझे पर्सनली लगा कि बहुत सारे बच्चे जो थ्योरी का सब्जेक्ट है उसको लास्ट में उठाते हैं, तो क्यों ना एक बार डिस्कस कर लिया जाए कि किस तरीके से आपको इसको पढ़ना है ताकि लास्ट मोमेंट पे भी आप पढ़ के मार्क्स अच्छे से गेट कर सकते हो। ये hrm के लिए, ठीक है। तो आपका इसके अंदर टोटल हर एक आप देखोगे ना तो इसमें पाँच यूनिट होते हैं। अगर मैं बात करूँ तो कोई से भी आप दिल्ली यूनिवर्सिटी का थोड़ा सा देखोगे तो हर किसी के अंदर कितने यूनिट होते हैं सर? पाँच यूनिट होते हैं। यूनिट कितने होंगे सर? पाँच, आप ध्यान रखिएगा। और इसके अंदर हमेशा याद रखें कि ईच यूनिट, हर एक यूनिट, जो ईच यूनिट है ना वो आपका ट्वेंटी मार्क्स का दिल्ली यूनिवर्सिटी ने बताया हुआ है कि आपके बीस नंबर के आपके होंगे। अलग बात है वो असाइनमेंट इंटरनल सब कुछ मिला के है, तो हर एक यूनिट बीस नंबर का है। तो देखिए सर, यहाँ पे सर हमारा इंट्रोडक्शन hrm, और इसे पढ़ने के लिए ना कहीं ना कहीं जो आपने ट्वेल्थ क्लास में बिजनेस स्टडी या सैम वन के अंदर आपने बॉम्ब पढ़ा था, स्टाफिंग वगैरह, उससे थोड़ा सा कनेक्टेड है वो चीज़ें, कॉन्सेप्ट आप में ध्यान रखिएगा, ठीक है ना। मेरे पर्पस था कि इस बार मैं यूट्यूब पे भी ये सारी वीडियो क्लासेस करा दूं, लेकिन वही है कि टीचर्स अच्छे नहीं मिल पाए। मैंने तो टीचर्स को पेमेंट करने की भी बात करी, लेकिन फिर वही होता है कि टीचर्स उस हिसाब से मुझे मिल नहीं पाए। एक टीचर्स मिले भी थे तो वो बोल रहे थे टाइम नहीं मिल पा रहा, तो उसके लिए मैं करवा नहीं पाया। लेकिन बहुत जल्दी मैं हम अपने प्लेटफॉर्म पे सारे टीचर्स को एक्यूमुलेट मैं कोशिश कर रहा हूँ कि जल्दी से जल्दी ले आऊँ, ठीक है। चलिए सर, सबसे पहले इसमें hrm का यूनिट नंबर वन है। इसमें कहता है कॉन्सेप्ट और फंक्शन। कॉन्सेप्ट और फंक्शन का मतलब role, status, HR manager. HRM basically होता किस लिए, मैं थोड़ा सा कर दूं, human resource management. जब एम्प्लॉय हमारे पास आता है काम करने के लिए, नॉर्मली हम एम्प्लॉय को एम्प्लॉय की तरीके से, मतलब नौकर एक होता है ना कि ये मेरा नौकर है, तो ये एक भावना को अलग करके कि हमें अपने एम्प्लॉय को मैनेज कैसे करना है, किस एम्प्लॉय को कब इंसेंटिव देना है, किस एम्प्लॉय को कब बोनस देना है, किस एम्प्लॉय को हमें निकाल देना है, किस एम्प्लॉय को हम नहीं निकाल सकते, क्योंकि employee is also a assets for organisation. तो यही चीजें समझाया जाता है और सारा का सारा ये सब्जेक्ट जो है इर्द गिर्द एम्प्लॉय के घूमता रहता है कि एम्प्लॉय के साथ क्या-क्या होना है।
तो पहले यूनिट में सिर्फ आपको समझाया जाता है कि आपका एचआर के पॉलिसी इवेल्युएशन किस तरीके से बताएंगे, क्या-क्या चैलेंजेस आते हैं कि जब एम्प्लॉय आता है तो उस एम्प्लॉय को किस तरीके से हम क्या इंटरव्यू फेस करते हैं, इंटरव्यू में कैसे देखें, कैसे पढ़ के कि वो बहुत अच्छे से काम कर पाएगा नहीं कर पाएगा। क्योंकि बहुत लोगों को बोलना आता है लेकिन काम नहीं आता, और बहुत लोगों को काम अच्छे से आता है लेकिन बोलना नहीं आता, तो वो चीज़ें हैं। तो साहब ये 20 नंबर का है, तो मैं इसको छोड़ने के लिए नहीं बोलूंगा, ये 20 नंबर का यूनिट है, कर लेंगे। अब इसके बाद प्रोक्योरमेंट, कैसे एम्प्लॉय को अपने पास रखेंगे, रिसोर्स का क्या-क्या प्लानिंग होना चाहिए, इसके बाद क्वालिटी क्या होना चाहिए उसका, जॉब को एनालिसिस कैसे करें, ये सारी चीजें, प्लेसमेंट कैसे होगा, यहाँ पे रहेगा। थर्ड है अपग्रेडिंग एम्प्लॉय ट्रेनिंग, तो एक ये वाला नहीं छोड़ना है आपने, ये थोड़ा इजी रहता है कि ट्रेनिंग कैसे दें, कोई एम्प्लॉय कैसे हम उसके स्किल को अप करें। जैसे मैं फॉर एग्जांपल लूँ तो अभी फिलहाल कुछ एम्प्लॉय अगर नहीं होते अच्छे तो हम कई बार एम्प्लॉय को गवर्नमेंट में तो ऐसा होता है कि उसे बाहर भेज दिया जाता है, जाओ वहां से सीख के आओ फॉरेन से। और इनफैक्ट इसके ऊपर मैंने देखा है कि कुछ मूवीज़ वगैरह भी बने हुए हैं कि बाहर गए वो सीखने के लिए और फिर सीख के इंडिया में इम्प्लीमेंट करता है वो सारी चीज़ें। तो क्या-क्या रोल है स्पेसिफिक और आपका कॉम्पिटेंसी बेस्ड आपका ट्रेनिंग होना चाहिए, कैसे कैसे, यानी इसमें सिर्फ एम्प्लॉय को क्या-क्या सिखाया जाएगा, तो इजी है, कर सकते हैं। दूसरी बात, आपने हिंदी में पेपर भरा हो या फिर इंग्लिश में भरा हो, फर्क नहीं पड़ता हिंदी इंग्लिश से। आप पेपर में जो आपको इजी लैंग्वेज लगे, जो आपको आता हो, जिसमें आप पूरा पेपर लिख सकते हैं, उसमें आप लिख के आइए। क्या मीडियम है उससे फर्क नहीं पड़ता, हाँ पूरा पेपर का मोड एक ही होना चाहिए, ठीक है सर। इसके बाद स्कोप ट्रेनिंग, तो तीन यूनिट, तो मैं पहले यूनिट को छोड़ने के लिए मना करूंगा और तीसरे यूनिट को बोलूंगा करके जाइए। और एक ना नेचर होता है, पता है क्या होता है, जब बुक बनाया जाता है, मेरा जो मानना है, इनफैक्ट मैं अपने साथ जो इंप्लीमेंट होता है, क्योंकि ह्यूमन बीइंग नेचर सबका एक जैसा होता है, तो जब बुक को लिखने जाते हैं तो पहले वाले जो टॉपिक होते हैं ना स्टार्टिंग के, वो सारे अच्छे टॉपिक्स होते हैं ताकि बच्चा पढ़ के कुछ सीखे। और लास्ट वाले जो टॉपिक्स होते हैं, सेम आप पेपर में भी यही करते हो कि स्टार्टिंग में अच्छी राइटिंग होती है और लास्ट आते आते आपकी राइटिंग थोड़ी सी डाउन हो जाती है, थोड़ी क्या बहुत डाउन हो जाती है। तो सेम वही कहानी है कि आपको जो पहले मेन चीजें कॉन्सेप्ट सिखा दिया जाता है, लास्ट में जितने भी यूनिट्स हैं, जैसे यूनिट नंबर पांच की बात करूं, एकदम हल्के फुल्के यूनिट होते हैं और बहुत कम चैप्टर होता है, उसे स्कोर करना बहुत आसान होता है। तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि सर आप यूनिट नंबर फाइव को बिल्कुल भी ना छोड़े, ये बीस नंबर का रहेगा, इसमें ज्यादा पॉइंट्स नहीं होगा। आपका मेंटेनेंस कैसे करें, एंगेजमेंट, आपका इमर्जिंग हॉरिज, आपका हॉरिजन्स किस तरीके से होगा, तो ये यूनिट को आप जरूर करके जाएं। मैं ज्यादा चीजें तो टाइम नहीं लूंगा। यूनिट नंबर चार में है परफॉर्मेंस अप्रेजल, मतलब भैया बोनस वगैरह कैसे दें, एक यूनिट। दूसरा यूनिट थोड़ा टफ हो सकता है, बाकी के यूनिट आसान है। अगर ये चार यूनिट करके जाते हैं इजीली एटी मार्क्स का हो जाता है। नाउ आप देखिए अब जो बच्चा अभी पढ़ रहा है तो ऐसा तो नहीं है एटी में से एटी लिएगा, लेकिन हाँ डैम श्योर वो अगर अच्छे से ईमानदारी से पढ़ता है, दो दिन है तो 80 में से एटलीस्ट तो वो कम से कम सेवेंटी के आसपास तो सेवेंटी कह रहा हूँ, सिक्सटी के आसपास तो ला सकता है, जिससे पास हो सकता है। दूसरी चीज आप ये फोकस करिए इसके अंदर सेलेक्टिव, जो बार बार रिपीटेड एग्जाम में क्वेश्चंस आए हुए हैं उनको करिए। पढ़ने का तरीका जैसे मैंने यूनिट वन बताया, ये यूनिट वन एक चैप्टर नहीं है, आप बुक के अंदर देखोगे तो काफी सारे चैप्टर में डिवाइडेड है, उन चैप्टर को पूरा खत्म करिए। अगर आप ऐसा करेंगे ना, कोई यूनिट वन में से कुछ कर लिया, टू में से कुछ कर लिया, थ्री में से कुछ कर लिया, फोर में से कुछ कर लिया, फाइव में से कुछ कर लिया, तो आप प्रॉब्लम में फंस सकते हैं एग्जाम में। आप भले ही तीन यूनिट करिए लेकिन उसके सारे कॉन्सेप्ट करिए ताकि वो पूरा तो आप कर पाओ एग्जाम के अंदर। तो ये अप्रोच फॉलो करना है। होपफुली आपको बस मैंने थोड़ा सा गाइडेंस किया है कि किस तरीके से पढ़ना है। टेन ईयर ले लीजिए, आपके पास पड़ा होगा टेन ईयर, आपने ले भी लिया होगा, शिवदास का टेन ईयर है, इसके अंदर एरर थोड़े एरर नहीं होते लगभग लगभग, लेकिन आप बाकी जो है और भी टेन ईयर्स मार्केट में अवेलेबल है, उनका मैं कह नहीं सकता कुछ भी, तो आप शिवदास का टेन ईयर ले सकते हैं। पिछली वीडियो में मैंने डाला हुआ था उनका नंबर भी, ग्रीस जी का, उनसे कांटेक्ट करके मंगवा सकते हैं। बाकी मैं कहूँगा नियर बाय शॉप जाइए, मिल जाएगा इजीली। तो होपफुली आपको हेल्प मिला होगा hrm के इससे कि किस तरीके से पढ़ना है, और इसी फॉर्मेट में आप पढ़िए और अच्छे से पेपर दे के आइए, बस मैं ये चाहता हूँ। Thank you so much. Video को लाइक शेयर सब्सक्राइब करिए और दोस्तों को भी बताइए। Thank you so much.